अरे बच्चों नमस्कार। अभी बिल्कुल आसान तरीके से step by step LCM and HCF of six and twenty कैसे फाइंड करें। बच्चों यहाँ पर prime factorization method यानी अभाज्य गुणनखंड विधि काम में लेंगे। तो इस video को पूरा देखिए। अन्य video देखने के लिए चैनल की प्लेलिस्ट पर विजिट करें। बच्चों करना क्या है, इनके अभाज्य गुणनखंड करने हैं। तो अभाज्य गुणनखंड करना आप जानते हैं, नहीं जानते तो हम सीख लेंगे। करना क्या है, अपने को इनमें अपनी अभाज्य संख्याओं का भाग देना। अभाज्य गुणनखंड का मतलब क्या होता है, किसी भी संख्या को अभाज्य संख्याओं के गुणा के रूप में लिखना। ठीक है, तो अभाज्य संख्या कौन सी है बच्चों, दो, तीन, पाँच, सात, ये एक से लेकर दस तक की अभाज्य संख्या। सर्वप्रथम दो से भाग चेक करते हैं तो छः आपका दो से विभाज्य कितनी बार, तीन बार। फिर तीन आपका एक अभाज्य संख्या, तीन में तीन का भाग एक बार। इसमें दो का भाग गया बीस में, यहाँ देखिए भाग नहीं आ रहा, डायरेक्ट देना तो ऐसे साइड में लिख कर देकर देख लो। बीस में दो का भाग दिया कितनी बार गया, दस बार। फिर दस में दो का भाग जा रहा है आपका पाँच बार। फिर पाँच में पाँच का भाग बच्चों आपका एक बार। तो छः के हमारे पास गुणनखंड क्या आ गया, ये दो गुणा तीन, बीस के ये आ गया। ठीक है, इसको हम क्या लिख सकते हैं बच्चों, दो दो आ रहा है तो दो की घात दो, पाँच एक आ रहा है तो यहाँ इसको क्या लिख सकते हैं, दो की घात एक और तीन की घात एक, एक एक बार है दोनों। अब देखिए मैं बहुत अच्छी ट्रिक बताने वाला हूँ जो आपके बहुत जगह काम आएगी और आप उसको अच्छे से याद रख पाएंगे। देखिए HCF कैसे निकालते हैं, HCF में क्या करना होता है, तो इसका फुल फॉर्म याद करो। याद रखने का तरीका क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। क्या शब्द आ रहा है, कॉमन फैक्टर, यानी HCF यानी कॉमन फैक्टर लेना है। कॉमन फैक्टर क्या होता है, ऐसा फैक्टर जो यहाँ भी है यहाँ भी है, कौन है, दो। अब कौन सा लें, दो की घात दो लें या दो की घात एक लें, तो यह कहता है कि न्यूनतम घात लो। कौन सा घात लेना है, मिनिमम पावर लेना है, जो सबसे कम घात है। दो की सबसे कम घात कितनी है, एक है। अब LCM, LCM इसका उल्टा बोलता है, LCM बोलता है सभी फैक्टर लो और ध्यान क्या रखो, उसका अधिकतम घात लो। क्या लेना है, अधिकतम घात लेना है। तो देखिए दो यहाँ भी है, दो यहाँ भी है, ये लो दो ले लिया। दो की अधिकतम घात कितनी है, आप कहेंगे दो है, ये लो दो आपका फ्री हो गया। उसके बाद तीन, तीन की अधिकतम घात कितनी है, एक ही है। उसके बाद पाँच, पाँच की अधिकतम घात एक है। ओके, अब हम इनका गुणा कर देते हैं। ठीक है, कितना आ गया, साठ आ गया। ये आपका HCF है और यह आपका LCM है। आसान है।